Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एक GI Tag की जो कि मिला है Basholi Paintings को, राइट। जम्मू रीजन की है ये, कठुआ रीजन से जो बिलोंग करती है पेंटिंग्स, Basholi Paintings, उनको GI Tag मिला है। नाबार्ड ने एंड टू एंड हेल्प करी है इस, इस पूरे प्रोसेस के अंदर। हमारे लिए क्या चीज इंपॉर्टेंट हो जाती है कि Basholi Painting अपने आप में क्या है, राइट, और थोड़ा बहुत प्री स्पेसिफिक पॉइंट्स हम देख लेंगे कि GI टैग्स के ऊपर, है ना, कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन ये टैग्स होते क्या हैं, है ना, इनके ऊपर हम एक, एक शॉर्ट स्लाइड देख लेंगे। उसके अंदर कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं है, उसके अंदर रेलिवेंट इंफॉर्मेशन मिलेगी आपको। चलिए शुरू करते हैं। Basholi Painting, the world famous Basholi Painting from Jammu and Kashmir Kathua district, right. इसको GI Tag मिल गया है following an approval by the National Bank for Agriculture and Rural Development. देखो अब इसी के अंदर आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर आप पीसीएस वगैरह के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, स्टेट्स के लिए या प्रोविंशियल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको तीन चार इंफॉर्मेशन है कि Basholi Painting कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती है, कठुआ डिस्ट्रिक्ट से, है ना, और किसने हेल्प करी थी, अप्रूवल किसने दी थी इसके लिए, तो we, we, we know that it is NABARD. तो इस पर्टिकुलर स्लाइड के अंदर आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल रही है, हालांकि स्टेटमेंट अपने आप में बहुत सिंपल है ये, राइट। चलिए आगे चलते हैं, की पॉइंट्स देखते हैं इसके और उसके बाद में हम, अ, आगे बढ़ेंगे। NABARD provides end to end support to facilitate pre registration as well as post registration activities. किसके लिए? For geographical indication, GI tags. Realizing the huge potential of the handloom, handicraft and agricultural products in UTs of J&K and Ladakh. ठीक है, तो नाबार्ड ने एंड टू एंड किया था। अब अल्टीमेटली नाबार्ड का काम अब दिमाग में आएगा कि यार तो एग्रीकल्चर रिलेटेड होता है, इसका ओवरऑल काम रूरल डेवलपमेंट का ही है, राइट। तो इस टाइप की चीज भी इसके अंदर जो है आपको देखने को मिलती है कि नाबार्ड ने जो है एंड टू एंड सपोर्ट इसमें प्रोवाइड करी है और उन्होंने ही रिकमेंड और अप्रूव किया है फाइनली कि इनको GI Tag मिल जाना चाहिए। The process for GI tagging of 9 products of Jammu region products was initiated by NABARD in consultation with Department of Handicrafts and Handlooms, है ना, 2020 से शुरू हो रखा है प्रोजेक्ट, है ना, कोविड के टाइम से। और जो GI टैग्स है वो फाइनली, है ना, ग्रांटेड हो गए आफ्टर एक जो जिसका जो उसका प्रोसेस होता है, जो चेन्नई में ऑफिस है GI Tag का, जो वहां उसके बाद में ये रजिस्टर हो गया। Not that relevant of information. ये बोल रहे हैं कि Basholi Paintings के अलावा, देखो Basholi Painting को तो हम पढ़ेंगे अभी अभी कि Basholi Painting है क्या, इसमें विविड कलर्स होते हैं, इसका सब्जेक्ट मैटर क्या है, वो तो हम अभी देख लेंगे। इसके अलावा और कौन कौन से कंटेंडर थे, तो ये हम देखो पॉसिबल नहीं है कि To The Point में हम ये सब कवर करें, लेकिन हम एक बार नाम इसका जरूर आपको पढ़ लूंगा, तो आप इसको एक बार देख लेना कि ये है क्या, कौन से रीजन है, क्या ये एक्चुअली चीज क्या है, राइट। जैसे गुची मशरूम का सवाल आ गया था, तो इस टाइप की चीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी कि इस, इस टाइप की चीज में से भी वो जो है सवाल उसमें आ सकता है।
This video is called to the point because of a reason कि जिसमें हम To The Point तरीके से बात करते हैं कि क्या टॉपिक के अंदर क्या है और क्या आ सकता है, राइट। तो ये मैं आपको बता रहा हूं क्या आ सकता है। In case you wish to cover current affairs holistically, कि कुछ भी काम जो है वो ऐसे छूट ना जाए बीच में, या कोई टॉपिक कि पढ़ा तो है आपने, पढ़ते पढ़ते थोड़ा सा रह जाए, राइट, या उसको स्टैटिक पार्ट कुछ रह जाए, या मेंस में आप कैसे उसको यूज ही ना कर पाओ। GI Tag का तो पता लग गया, लेकिन मेंस में कहाँ यूज करना है आपको पता ही नहीं है, right. There is this course which is already going on. थोड़ा सा डिटूर ले रहा हूं मैं फॉर टेन, टेन सेकंड्स, टेन फिफ्टीन सेकंड्स। ये एक ऑलरेडी कोर्स है, ये आपका प्री और मेंस दोनों चीजें कवर करता है, ऑफलाइन ऑनलाइन फॉर्मेट में है। आपको सेवन डेज फ्री ट्रायल मिल रहा है इसका। मैं और कुछ नहीं कहूंगा इस वीडियो के अंदर, ये एक फ्री ट्रायल है, आप इसका ट्रायल लेके देखिए और आप खुद देखिए कि क्वालिटी ऑफ क्लास क्या रहती है, उसके बाद decide for yourself, right. Link is down there in the description, आप लीजिए, सात दिन का फ्री ट्रायल है। दो तीन चीजें मिलती हैं आपको, PDF, class and test as well. Current affair के ऊपर वीकली है ये सब कुछ, हफ्ते हफ्ते का चलेगा, राइट। तो उसको जरूर लेके देखिए। आगे चलते हैं। The process for GI tagging, आगे हो गया था ये। कौन कौन से और जो और किस किस को पिच किया था, Basholi pashmina woollen products, then we have Chikri woodcraft, ये रजौरी रीजन का है, रजौरी डिस्ट्रिक्ट का। Bhaderwah rajma, then we have Mushk Burji rice, then we have kaladi Udhampur से, ये चीज टाइप की आइटम होती है। I think जो जम्मू से अगर किसी का दोस्त होगा तो वो एक, एक बारी लेके जरूर आया होगा कि यार ये कलड़ी या कलाड़ी जो है वो वहां से खा के देखो। Then we have Sulai honey, ये रामबान डिस्ट्रिक्ट का। Then we have anardana again from Ramban, then we have Ladakh wood carving, right. और ये अदर प्रोडक्ट्स है जो पिच किए थे, लेकिन Basholi Painting को जो है GI Tag अवार्ड कर दिया गया है। एक और चीज है कि इस साल मार्च थर्टी फर्स्ट जो अभी होके गई है, थर्टी फर्स्ट मार्च, यहाँ पे अब तक की हिस्ट्री में सिंगल ईयर के अंदर मैक्सिमम GI Tag क्लियर किए हैं, thirty three in number, right. Among thirty three मतलब टोटल थर्टी फोर हो गए हैं, है ना। तो हाईएस्ट एवर नंबर था। तो ये आपका प्री में like as a as a statement जो है आपको देखने को मिल सकती है कि स्टेटमेंट फॉर्म में आ गया, GI Tag के ऊपर सवाल आया कि मार्च थर्टी वन टू ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में हाईएस्ट एवर GI Tags award किए गए थे। तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि यार कभी सरकार बदल रही हो किसी और जमाने में तो हो सकता है किसी ने ज़्यादा कर रहे हो, क्योंकि इतना न्यूज़ में आ नहीं रहा है, ये सारे टैग्स के बारे में न्यूज़ इतनी भर भर के आई नहीं है न्यूज़पेपर्स में, राइट। पर ये स्टेटमेंट आपके लिए बहुत ज़्यादा वैलिड रहेगी। Basholi painting of Kathua is the first independent GI tag product from Jammu region. ये भी एक आपकी स्टेटमेंट जो प्री में आ सकती है कि पहला इंडिपेंडेंट GI Tag है Basholi Painting जम्मू रीजन का।
अब चलते हैं हम एक्चुअली Basholi Painting है क्या, है ना। बशोली रीजन से बिलोंग करती है। It is a reputed school of miniature paintings, ठीक है, ये भी एक कीवर्ड है, known for its vivid evocative colours. Evocative का मतलब कि आपको सोचने पे मजबूर करती है ये painting. Bold lines and deep set facial patterns, ठीक है जी, ये वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है। It is considered the first school of Pahari paintings, है ना। अगर ये सवाल आया कि it is considered the first school of Pahari paintings, तो हम इसको सही मानेंगे, ठीक है, कि हाँ first it is considered. Patronage किसने दी है इसको कि सेवनटीन्थ और एटीन्थ सेंचुरी की जो वहां के लोकल रूलर्स थे और वेल्दी मर्चेंट्स थे, है ना, वो इसको पैट्रोनेज उन्होंने प्रोवाइड की थी। अब देखो, जब हम क्लास, जो मैं आपको क्लास के बारे में बता रहा था, जब हम क्लास पढ़ते हैं, जब वहां बैठते हैं, तो हमने ये डिस्कस किया था कि लोग रूलर्स क्यों इस टाइप की चीज को सपोर्ट करते हैं और वेल्दी मर्चेंट्स क्यों सपोर्ट करते हैं, है ना। ये दोनों के ऊपर क्लास में चर्चा हुई थी और इनपुट्स भी आए थे। लास्ट में हमने, अ, एक प्रॉपर इसके बहुत प्रिसाइज में ये लिखा भी था कि क्यों, है ना। तो in case you want to cover your current affairs holistically, तो do check that link, link is down there. आप सात दिन का फ्री ट्रायल लीजिए। करंट अफेयर का काम ही यही है कि आपको मेंस में आपके मार्क्स जो हैं वो डेढ़ गुना बढ़ा सकता है करंट अफेयर, अगर आपने जैसे ही करंट कॉन्टेक्स्ट दे दिया वहां पे। तो पूरी क्लास के अंदर हम यही डिस्कस करते हैं कि करंट कॉन्टेक्स्ट कहां पे जाके किस चीज में जाके इसका रेलिवेंस मिलेगी। चलिए आगे चलते हैं। It has peculiar characteristics, they have perfect geometrical patterns. अगर आप बाकी पेंटिंग्स भी देखोगे आपको वहां पे ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स जो है देखने को मिलेंगे, जैसे कि ये स्टार्टिंग वाली है। आई थिंक वीडियो में ये क्लियर नहीं आ रहा होगा, मतलब पीछे हटता हूँ, लेकिन आपको ये जो है ये ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स ही हैं पीछे देखने को जो मिल रहे हैं, ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स हैं इसके अंदर clear cut. They have geometrical patterns, bright colours and glossy enamel, glossy paintings है। Colours used ochre yellow, ochre मतलब green, greenish yellow, brown and green grounds, green grounds predominating, ठीक है। These figures in the paintings are shown clad in rich costumes, stylized face, faces मतलब मेकअप वेकअप करके थोड़ा खींचे हुए से, आंख के ऊपर भी मेकअप टाइप है ना, और आईब्रोज वगैरह तीखे बने हुए, तो वैसे वो बोल रही है। Stylized faces and large bulging eyes that lent unique individuality to these paintings, ठीक है। थीम्स क्या है इसकी, मोस्टली जो रहती है पहले नंबर पे तो मोस्टली जो रहती है लोकल रूलर्स पोर्ट्रेट्स, है ना, क्योंकि वो पैटर्नेज दे रहे हैं। राधा कृष्ण, राइट, तो इसकी भी जो, अ, पेंटिंग का आधार है, थीम्स है, वो राधा कृष्ण है। Madhav Malti love themes and themes from Bhagavad Purana, ठीक है, तो रिलेटेड टू कृष्ण, कृष्ण के अराउंड रिवॉल्व करती हुई। These paintings, these are painted on paper, cloth और wood using natural pigments and dyes, ठीक है जी।
हमने ये भी डिस्कस किया था कि क्यों हम पेंटिंग्स को पढ़ते हैं, कि नेचुरल पिगमेंट एंड डाइज से अगर ये पेंटिंग बन रही है दैट मींस आप उस एरिया के फ्लोरा फौना एंड रिसोर्सेज के ऊपर कमेंट कर सकते हो by looking at the painting itself, right. कि ये अगर लाल कलर इससे आ रहा है मतलब इसके वहां पे वो वाला पिगमेंट होगा, यानी कि उसके मिनरल रिसोर्सेज ऐसे होंगे। तो ये सब भी क्लास में डिस्कस होता है। GI tag is an abbreviation for geographical indication in India. ये थोड़े से प्री स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन है, फटाफट इसको मैं बता दूंगा ताकि वीडियो शॉर्ट ही रहे, To The Point ही रहे। ये रहने देते हैं। GI tags are, uh, acknowledgement of IP, intellectual property. GI tag अगर मिल गया तो Basholi Painting बशौली के आर्टिस्ट के अलावा और कोई नहीं बना सकता। ऐसा नहीं है कि चेन्नई में बना के आपने वहीं आसपास कहीं बेच दी इंडिया मार्ट जैसी साइट्स के ऊपर, ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। ऑन 15 सितंबर 2003 GI Tag जो कि 1999 के, अ, एक्ट के थ्रू होता है, है ना, geographical indication of goods registration and protection act 1999, तो उसके थ्रू पहला GI Tag जो था वो 15 सितंबर 2003 को दिया गया था। अब देखिए ये भी इंपॉर्टेंट हो जाती है थोड़ी सी, अ, व्हेन वी से अगर पीसीएस वगैरह में उसको सवाल पूछा जा सकता है। The first GI tag in India was facilitated to West Bengal's Darjeeling tea, ठीक है, पहला GI Tag दार्जिलिंग टी को मिला था, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि GI Tag 10 साल के लिए वैलिड होता है, है ना, और विच कैन बी रीन्यूड, 10 साल के बाद इसको दोबारा जो है आप रीन्यू करवा सकते हो। And, uh, that is all in today's video. I hope the video was informative. Let me once again remind you कि जो कोर्स है वो ऑफलाइन ऑनलाइन फॉर्मेट दोनों में अवेलेबल है। तो इनकेस अगर आप फिजिकली आना चाहते हैं क्लास में, जो कि मेरे हिसाब से बहुत सही रहता है, आइए क्लास में बैठिए और वो फ्री ट्रायल लीजिए। इनकेस अगर आप फिजिकली नहीं आना चाहते, ऑफलाइन बैठिए और ज़रूर वो क्लास को जो है आप ज्वाइन कीजिए। आपको एटलीस्ट समझ में आएगा कि current affairs को पढ़ते कैसे हैं, right. Thanks for watching. My name is Rohit Garcha and this is Abhimanyu IAS.